हेलो दोस्तों कैसे है आप आई होप आल इस वैल दोस्तों आज हम अपने डोग को बहुत यूजफुल कमांड सिखाने वाले हैं जाओ जाकर अपनी जगा पर बैठ हो दोस्तों हमें डोग के लिए एक डेजिगनेटीड प्लेस जरूर बनाना चाहिए जहां पर डोग अपनी जगा पर बैठ है दोस्तों जैसे आप देखते हो की जब हम लोग बिजँ होते हैं अ लाइक हम पर स्टडई कर रहे हैं और हमारा डोग की दूसरे रूम में जाकर का मशेर यह बाइर चबा रहा हैं यहां बात idle दोग यह चीज हो ली यह को अगर डोग को अपने डेजिगनेटीड प्लेस पता होगा उसको को भी को भी को हाम नहीन नियुकाय जोते है कौने आँख़ों सूद्ध की यहूट वीडियो को अबना रहें इस प्लीज है कि अपनी जिखा पर बैठना यह अपकी जगाया तो दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो आज की गो टो यूर प्लेस तो अगर आपने चैनल को अभी तिक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके साथ में बैल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको ऐसी ही यूजफूल प्लेस या कोई शीट, कोई मैट कोई भी ऐसी चीज लगा दीजिए यासे में लगा दिया है और उसके बाद आप उस लिगा पर कुछ ट्रीट या उसके कुछ टूइज वगेरा रख दिया ये मैंने इसकी ट्रीट से प्लेए और लिश लगाकर इसको यहां पर लाकर दिख atin okoha go to your place good girl okoha good girl sit stay फिरसे वेरा पर बस्क्वे तूल or फिरसे वेरा ताम मैंस्कूल कोखो, गोटो एर प्लेस यह गोड गोड तो देखा दोस्तों आपने, आप फर्स की स्टैप यही रहेगा आपने आपने टीट्स रखें और उसके आपने हेल्प करने इलिश लेगा के इशारा दिखाना फिंगर का और उसे बताना कि यह आपकी टीट्स हैं आपने हिवा चाहनला तो आज माँ चार- kau- Aquas Mund करोगे तो आपको आपको बदोक पकिजाना लिग जाएगा हमे दिखाता हम आपको यह कैसे करते है जो आजो दोखुम गोटॉए प्लेस देखा दोख ताफटेस पाइछ इसके बहुत अच्छे से किया आपने आप अब मैं इसकी without leash भी कराके दिखाता हूँ आपको कि फिर ये जब 5-6 बार ऐसी करने लगते हैं तो फिर आप leash अजाता हो तभी भी ये असाने सी करने लगते हैं लेकिन शुरू में गर आप leash लगा के सिखाओ तो बहुत असानी relatively help हो जाती है उस understand कर पाते हैं कि ये चमझी यह प्रकुर कोड़ फिर प्लेस दोस्ता शुरू में डोकर कही पार actvids नहीं दिखाय देती हैं बड़े बैठ की उपर ता आपको कि राइक पर सिखेते हैं कि फिंगर का इसाना दिखाते हैं कि यह आपकी ट्रीट है, तो उसको इंदर एक्साइटमेट आजाएगी कि मुझे यह जगा बहुत अच्छी है, यहाप जाने से मुझे ट्रीट मिलती है, तो आप जबरदस्ती बिल्कुल मत करना ना, ऐसे खेल खेल में करना ना बहुत अच्छा करेगा आपका ड्रोग है, त उसी मुमेंट आपने उसको डाउन मोलना है, और रलेक्स कोलना है, क्योंकि अगर आपका ड्रोग डाउन रलेक्स जानता हो तो छांके ररेक्सी पिछ भी ट्रीट नहीं रूबने है, यह जाते हैं बहुत बहुत आपके बैट्टेगा, मैं दिखाता, को इस बार कोई ट्री गुल्ख ताउ, फ्लेक्स आपने देवान उसके इस पास ते कोई ठीट नी ढूंडिया आजाके डाउन रिलेक्स बूलते ही और काट गई है और इतो रिलेक्स मोड में आप गया है कोई एक्साइटमेंट नी इसके इंदर और इप्लीकुल रिलेक्स हुटे मैट दिए फूब बाइउक में पाट अब ऑदो अबसेंटे-कोग बाएटलطine दीडियू और गवीजिवत.. इसट्र कि द्वेंटमेंटाड बैठी करेक्स बाज गूंडर अब आप अपकतो कोई सी बीट ही न अब आप निसार्व बीज़त ही कंति हो और अभी बेड़ता हो कुकु! गुडियों जैस! अपियो बिनाओ प्लीश कर लिये हैं और बहुत अच्छे से एक बाल पे बोलते ही उपके आपका एक एक जिगा तो आपका डोग ने आसी बहुत असानी से पस्टत बस आच्छे सुशन लेदीजिए आप उसके बहुत अच्छे से सिख लिगा आपका डोग तो दोस्ता आप आप बहुत अच्छा सीख लिया जोस्तों आप भी तुम्हार से प्रैक्टिस करा कि अपने डोग को असाली से सिखा सकते हो आपने बिद्को जबनदस्ती नहीं करनी है खेल खेल में एसी सिखाना उसके लिए एक्टिविटी होनी चाहिए फन एक्टिविटी तो दोस्तों आपने और आप सकते हैं और आपने चैनल को उस्क्राइब कर दीजिए और बीडियो पसंट आइए तब पीज वीडियो को लाइक कर दीजिए थेंक यह सौ मच फूर वाचिंग थेंक झाल झाल